आप देख रहे हैं जैभारत टीवी गोदियाल ने सवाल खड़े किये हैं गणेश गोदियाल का कहना है कि उत्राखंड की जनता और उसकी धार्मिक आस्ता की जीत हुई है मगर सवाल है कि ट्रस्ट को जो पैसा केदारनाद धाम के नाम से मिला वो कहां गया लिहाजा उस पैसे को बद्री केदार मंदिर समीती को वापस किया जाना चाहिए साथी जो शिला केदारनाद से दिल्ली ले जाई गई उसे भी वापस लाना होगा और जो दिल्ली में मंदिर के लिए जमीन जुटाई गई उस जमीन को भी BKTC को दिया जाना चाहिए दिल्ली में बन रहे केदारनाद मंदिर के ट्रस्ट ने उस समीती ने जिसका नाम की केदारनाद धाम ट्रस्ट है एक पत्र सोसेल मीडिया में डाला है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हम इस मंदिर का निर्मान अब नहीं कर रहे हैं और उन्होंने ये कहा है कि इस संस्था क को भी हम भंग कर रहे हैं कि अब तीन काम रह गए इस मामले में जब तक ये तीन काम नहीं होते तब तक ये पूरा आपरेशन अधूरा है और ये तीन काम है नमबर एक कि केदारनाथ धाम नाम से जो भी पैसा उस संस्था में आया है वो पूरा का पूरा पैसा बदरीनाथ के केदार सिला केदारनाथ से ले जाई गई और वहाँ पर उस केदार सिला को वहाँ पर सिला नयास में उपयोग किया गया सरसंबान उस केदार सिला को वापस केदारनाथ में इस्थापित किया जाए वापस लाए जाए नमबर दो और नमबर तीन कि जो भी वो जमीन धाम के नाम से बन रहे मंदिर को लेकर सूबे में जबरदस्त बवाल हुआ था क्योंकि इस मंदिर की भूमी पूजन में खुद मुक्यमंदी पुशकर सिंग धामी पहुचे थे बाद में सरकारने के धारनाध धाम ट्रस्ट और मंदिर के प्रकरन से अपने हाथ पीछे खीच लिये थे ब्यूर रिपॉर्ट जेभारेट टीवी